नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तुषार साहू और लेकर आया हूं आपके लिए एक नया वीडियो। जी हां दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं काफ़ी टेस्टी और हेल्दी मिक्स वेज सब्जी बनाना। तो देखते रहिए मेरे साथ ये वीडियो। मिक्स वेज सब्जी बनाने के लिए सब में पहले आपको सभी सब्जियों को काटना होगा। तो अभी हमारे पास में टमाटर, शिमला मिर्च, बैगन, पत्ता गोभी, फूल गोभी और आलू हैं। इन सभी को हम लोग अच्छी तरह से काट लेंगे, चॉप कर लेंगे। इसके बाद में हमारी जो पत्ता गोभी है, शिमला मिर्च है, फूल गोभी है, आलू है, उन्हें गर्म पानी में थोड़ा सा हम लोग साफ़ कर लेंगे। इससे सारी जो गंदगी है सब्जी की वो निकल जाएगी। इसके बाद में हमारी शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, अदरक और लहसुन को आप यहाँ पर इस तरीके से चॉप करके रख लीजिए। इन सभी का इस्तेमाल हम लोग सब्जी बनाने में करेंगे। तो आपको टमाटर, प्याज, अदरक और शिमला मिर्च को चॉप करके रखना है। इसके बाद में आपको कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लेना है और तेल लेने के बाद में हमारी जो सब्जियाँ हैं उनको इसमें फ्राई करना है। तो सब में पहले हमारी कटी हुई प्याज को हम लोग इसमें डालेंगे। उसके बाद हमारा कटे हुए लहसुन, हमारा अदरक, ये तीनों चीज़ों को डाल के आपको थोड़ी देर तक इसको फ्राई करना है। फ्राई करना है और इसे थोड़ी देर तक भूनना है जिससे ये अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए। इसके बाद में हमें इसके अंदर जो हमारे तरबूज के बीज भी इसमें डालेंगे। तो ये तरबूज के बीज भी हम लोगों ने हमारी कढ़ाई के अंदर डाल दिए हैं और इसको थोड़ा सा हमें इसके अंदर फ्राई करना है जब तक ये थोड़े से ब्राउन कलर के ना हो जाए। तो हमारी प्याज और ये सारे जो मिक्सचर है ये अच्छी तरीके से भून जाएंगे और फ्राई हो जाएंगे। उसके बाद इसे हम लोग हमारी मिक्सर में डालकर इसे मिक्स करेंगे, पीसेंगे, जिससे हमारा ये पेस्ट बन जाएगा। तो अभी हम लोगों ने जो हमारी फ्राई की हुई चीज़ें हैं उसको मिक्सर के अंदर हम लोग यहाँ पर डाल दिए हैं और इसको हम लोग मिक्सर के थ्रू इसको पीसने वाले हैं। पीसने के बाद में इसकी हम लोग ग्रेवी बनाएंगे। मिक्सिंग में पीसने से पहले आपको ये ध्यान रखना है कि इसको हम लोग को बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा इसे पीसना है ताकि हम इसे अच्छी तरीके से ग्रेवी बना सकें। तो आप यहाँ पर ज़रूर देखिएगा, इसको आपको ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। चलिए इसके बाद में हमारा थोड़ा सा जो कढ़ाई है उसके अंदर आपको थोड़ा सा तेल डालना है और तेल डालने के बाद में हमारी जो ग्रेवी है जो हम लोग ने अभी मिक्सर में पीसी है उसको हम लोग इसके अंदर फ्राई करेंगे। तो उसके लिए सब में पहले आपको इसके अंदर जीरा डालना होगा, थोड़ा सा एक चम्मच जीरा डालने के बाद में आपको इसके अंदर डालना होगा हमारा पेस्ट जो कि हम लोगों ने अभी मिक्सी में पीसा था। तो ये पेस्ट भी हम लोगों ने इसके अंदर डाल दिया है। अब इसको हम लोग को धीमी आंच पे सेकना होगा जिससे हमारी ये मिक्स वेज की ग्रेवी तैयार हो जाएगी।
ग्रेवी तैयार होने के बाद में इसमें हम लोग डालेंगे मसाले। तो मसाले में सब में पहले आपको डालना होगा पीसी हुई हरी धनिया, जो कि आप यहाँ देख रहे हैं। ये पीसी हुई हरी धनिया आपको एक चम्मच या डेढ़ चम्मच आप इसके अंदर डाल दीजिए। हरी धनिया डालने से जो ग्रेवी का टेस्ट है काफ़ी बढ़िया और अच्छा हो जाता है। इसके बाद में हम लोग हमारे मसाले में एक चम्मच या डेढ़ चम्मच आप लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। तो इसमें हम लोग अभी एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, या यदि आप तीखा खाते हैं तो उससे एक से दो चम्मच भी आप डाल सकते हैं। इसके बाद में हम लोग हमारी ग्रेवी के अंदर धनिया, सॉरी, हम लोग डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर भी आधा से एक चम्मच आप इसके अंदर डाल दीजिए। इसके बाद में हमारी जो मसाले हैं और हमारी जो ग्रेवी है उसको थोड़ी देर तक आपको धीमी आंच पर सिकने देना है। इसके बाद में हमारे कटे हुए टमाटर हम लोग इसके अंदर डालकर इसे थोड़ी देर तक फ्राई होने देंगे, जिससे सारे मसाले हमारे टमाटर के अंदर अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। तो अभी आपने जैसे देखा, हम लोगों ने हमारी ग्रेवी और जो टमाटर है इसका मसाला यहाँ पर काफ़ी बढ़िया तरीके से बना लिया है। इसके बाद में हमारी जो सब्जी है जिन्हें हम लोगों ने गुनगुने पानी में साफ़ किया था, धोया था, वो उसे निकाल कर आपको अब इस कढ़ाई के अंदर डालना होगा। तो जैसे कि आपने देखा, हम लोगों ने हमारी जितनी भी कटी सब्जी थी उसको थोड़ा कुनकुने पानी के अंदर धोखे से साफ़ कर लिया था। अब इसे हम लोग हमारी कढ़ाई के अंदर डालने वाले हैं। तो सब में पहले आप टमाटर को अच्छी तरीके से ये मसल लें, जिससे ये हमारी ग्रेवी अच्छे से तैयार हो जाए। इसके बाद में हमारे कटे हुए शिमला मिर्च को हम लोग इसके अंदर डालेंगे और डालने के बाद में इसको थोड़ी देर तक कढ़ाई के अंदर सिकने देंगे। तो हमारे कटे हुए जो शिमला मिर्च है उसे भी हम लोगों ने इसमें डाल दिया है। थोड़ी देर इसको सिकने दीजिए और सिकने सिकने के बाद में इसको हम लोग हमारी जो कटी हुई सब्जियाँ हैं वो इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। तो हमारा जो ग्रेवी है यहाँ पर तैयार हो गई है और इसके अंदर हमारी जो कटी हुई सब्जियाँ हैं वो सारी हम लोग इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में हमारा एक सब में इम्पोर्टेंट नमक हम लोग इसके अंदर डालेंगे और उसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। नमक आप एक से दो चम्मच तक डाल सकते हैं या फिर स्वाद अनुसार आप नमक इसके अंदर डाल सकते हैं। तो अभी आपने देखा हम लोगों ने काफ़ी बढ़िया तरीके से ग्रेवी बना ली और हमारी जितनी भी मिक्स सब्जियाँ थी सारी सब्जियाँ को हम लोगों ने इसमें डाल दिया है। और इसके बाद में हम लोगों ने इसके अंदर एक चम्मच नमक डाला और थोड़ा सा नमक और डाल दिया, जिससे इस सब्ज़ी में इसका टेस्ट और भी बढ़िया हो जाएगा।
तो ये थी हमारी मिक्स वेज सब्जी। अभी इसे हम लोगों को अच्छी तरीके से मिक्स करना है और इसके बाद में बर्तन ढककर इसको थोड़ी देर स्टीम देना है। स्टीम देने के बाद में हमारी ये जो मिक्स वेज सब्जी है वो तैयार हो जाएगी। तो ये मिक्स वेज सब्जी बनाना काफ़ी आसान है, जो कि आज हम लोगों ने इसे बनाना सीखा है। चलिए अब इसे हम लोग थोड़ी देर स्टीम दे देते हैं और उसके बाद में हमारी ये मिक्स वेज सब्जी तैयार हो गई। तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा, ये हमारी मिक्स वेज सब्जी यहाँ पर तैयार हो चुकी है। इसके अंदर आप थोड़ा धनिया डाल के अब इसे आप सर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम लोगों ने सीखा काफ़ी बढ़िया और टेस्टी मिक्स वेज सब्जी बनाना। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।